Hello friends, welcome all of you. Fabulous Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सबका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस क्वेश्चन सीरीज में हम आपके लेके आए हैं क्वेश्चन नंबर 301 to 320। Friends, आज का ये सेशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो फ्रेंड्स आप वीडियो को शुरू से लेकर एंडिंग तक आप देखते रहिएगा और आप जुड़े रहेगा हमसे, जिससे कि आपको आने वाले जो भी एग्ज़ाम हैं Indian air force, navy, army, उन सभी में आपके को बहुत ही कारगर साबित होने वाला है ये सेशन। तो चलते हैं फ्रेंड्स आज के सेशन की ओर। पहला क्वेश्चन होगा, देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन जो स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है फ्रेंड्स, आप कमेंट करके बताइएगा मुझे कि यहाँ आपका आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स, हमारे Fabulous Academy के ऐप के ऊपर कंप्लीट वीडियोस, पीडीएफ, नोट्स सभी अवेलेबल हैं और टेस्ट सीरीज भी चल रही है। तो फ्रेंड्स ऑनलाइन टेस्ट भी आप दे सकते हैं और अपने आप को एग्जामाइन करें कि आपका आंसर क्या होगा। इसमें हम यूट्यूब चैनल के ऊपर भी आपको क्वेश्चन सीरीज के माध्यम से ये बताना चाह रहे हैं कि आप एग्जाम में किस प्रकार से स्टैंड कर पाएंगे और आप अपने आप की परफॉर्मेंस कैसे शो करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन ये हमने टेस्ट सीरीज में भी लिया था और फ्रेंड्स आज फिर से हमने यहाँ पर आपके लिए यूट्यूब चैनल पर भी हम आपको शो कर रहे हैं। तो बताइए यहाँ आपका आंसर क्या होगा, कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स जल्दी से कि आपका आंसर क्या होगा यहाँ पर। देखिए क्वेश्चन क्या है, ही एट ब्रेड, उसने ब्रेड खाई। अब ब्रेड शब्द काउंटेबल है या अनकाउंटेबल है, इस चीज की बात करते हैं हम। ब्रेड शब्द यहाँ भोजन के अर्थ में है और भोजन के अर्थ में ये क्या होगा, अनकाउंटेबल। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, भोजन के अर्थ में ये क्या होगा, अनकाउंटेबल नाउन। उसने भोजन किया है, ठीक है, इसलिए यहां पर क्या होगा, सबसे पहले बात करते हैं लिटिल शब्द का प्रयोग किसके लिए होगा, एफ यू किसके लिए होता है, नथिंग, देम। तो सबसे पहले आप ध्यान दीजिएगा, जो आपका ऑप्शन हो ही नहीं सकता उसको कैंसिल करिएगा। बात करते हैं देखिए देम, देम एक प्रोनाउन है और प्रोनाउन होने से ये इसका आंसर नहीं हो सकता। ये क्या है फ्रेंड्स, प्रोनाउन है। दे सब्जेक्टिव केस का ऑब्जेक्टिव केस बनता है देम, जो प्लूरल वर्ड है। ध्यान दीजिएगा ये प्लूरल वर्ड है। बात करते हैं नथिंग, नथिंग शब्द क्या है, नाउन के अर्थ में यूज किया जाता है, तो ये भी आपका आंसर नहीं होगा। एफ यू, फ्यू का प्रयोग किसके लिए होता है फ्रेंड्स, प्लूरल काउंटेबल नाउन के लिए, प्लूरल काउंटेबल नाउन के लिए, प्लूरल, प्लूरल काउंटेबल नाउन के लिए हम एफ यू का यूज करते हैं और क्वांटिटी के लिए लिटिल का प्रयोग करते हैं फ्रेंड्स। तो आपका राइट आंसर क्या हो गया यहाँ पर, लिटिल। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, लिटिल, एफ यू और लिटिल में अंतर क्या होगा फ्रेंड्स, लिटिल का अर्थ होता है न के बराबर थोड़ा सा, राइट, मात्रा की बात करें, क्वांटिटी की बात कर रहे हैं, इसलिए यहां आपका राइट आंसर हो गया little. Clear friends, next question की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, little has been said and blanks has been done. यहां पर देखिएगा, लिटिल थोड़ा सा, has been said, little has been said कुछ कहा गया, कुछ कहा गया है, and blanks has been done और कुछ किया गया है, कुछ कहा गया है, कुछ किया गया है। यहां ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है और आप कमेंट करके बताइएगा कि यहां आपका आंसर क्या होगा। लिटिल हैज बीन सेड, थोड़ा सा कुछ कहा गया है। यहां लिटिल का प्रयोग किसके लिए हुआ फ्रेंड्स? क्वांटिटी के लिए हो रहा है, क्वांटिटी मात्रा के लिए हो रहा है, क्योंकि जो कुछ आपने कहा है, सेड का मतलब क्या हुआ? कहा है। तो आपने कहने का कार्य किया, कितना कहा है आपने, क्या आप उसको काउंट कर सकते हैं कि मैंने एक कहा, दो कहा, तीन कहा? नहीं, मेजरमेंट नहीं हो सकता उसका। ये चीज क्या है, उसको काउंट नहीं की जा सकती, वो क्वांटिटी है। और क्वांटिटी के लिए हम किसका प्रयोग करें? आगे बढ़ते हैं, लिटिल का प्रयोग हुआ, एंड और हैज बीन डन, डन क्या हुआ फ्रेंड्स? वर्क। और वर्क शब्द क्या है? अनकाउंटेबल। ध्यान दीजिएगा, वर्क क्या है? अनकाउंटेबल। किससे अभिप्राय हुआ? डन का मतलब किया गया है, हैज बीन डन किया गया, क्या किया आपने? कोई कार्य किया है, और कार्य शब्द क्या है? अनकाउंटेबल है। तो ऑप्शन की ओर बढ़ते हैं, देखिएगा मैनी लेस, मैनी शब्द का प्रयोग और लेस शब्द का प्रयोग। सबसे पहले हम बात करते हैं, पहला वर्ड आपके पास में आया है लेस शब्द, और लेस शब्द क्या है फ्रेंड्स? ध्यान दीजिएगा, लेस, लेस शब्द का अर्थ है कमी होना, और ये शब्द काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों में होता है, काउंटेबल और अनकाउंटेबल दोनों के साथ में आता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा, मैनी के साथ में और मच के साथ में, तो आप यहां पर देखेंगे मैनी काउंटेबल है, मैनी क्या है फ्रेंड्स? काउंटेबल है, और मच क्या है? अनकाउंटेबल है। ठीक है, जनरली हम लेस शब्द का जो प्रयोग करते हैं फ्रेंड्स वो भी किस में करते हैं? अनकाउंटेबल सेंस में ही करते हैं। किस में करते हैं? अनकाउंटेबल सेंस में करते हैं। क्लियर? इसलिए ध्यान दीजिएगा यहां पर क्या है, मैनी और लेस, तो मैनी शब्द का प्रयोग यहां पर किया गया, डन ये बता रहा है कि आपने वर्क किया है, वर्क अनकाउंटेबल, तो मैनी काउंटेबल में होता है इसलिए आंसर नहीं हुआ। मैनी शब्द जो है काउंटेबल फॉर्म है, मच लेस, तो मच क्या है? क्वांटिटी है, और क्वांटिटी के लिए किसका प्रयोग करते हैं फ्रेंड्स हम? मैनी मच, तो मच का प्रयोग क्वांटिटी में होता है। मोर का प्रयोग काउंटेबल अनकाउंटेबल दोनों में किया जाता है, तो यहां आपका राइट आंसर हो गया मच लेस। बात समझ फ्रेंड्स कि अनकाउंटेबल फॉर्म में मच का प्रयोग करते हैं और काउंटेबल के लिए मैनी का प्रयोग करते हैं, इसलिए यहां आपका आंसर हुआ much less has been done. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या देखिएगा, more books than water blanks bought by us. बहुत इजी प्रश्न है फ्रेंड्स, एग्जाम में हर बार ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है। इस रूल से, रूल पर आधारित क्वेश्चन कई एग्जाम्स में आया है। इंडियन आर्मी क्लर्क में भी पूछा गया था, नेवी में भी आया है और एयरफोर्स के एग्जाम में भी। तो फ्रेंड्स आप मुझे कमेंट करके बताइए यहाँ आपका आंसर क्या होगा। बहुत अच्छा प्रश्न है फ्रेंड्स, और ये हमने आपको हमारे Fabulous Academy के ऐप के ऊपर जो टेस्ट सीरीज दी हुई है वहाँ भी हमने आपसे क्वेश्चन पूछा है। तो देखिएगा friends, more books than water blanks bought by us, हमारे द्वारा खरीदा गया। क्या खरीदा गया है? मोर बुक्स देन वाटर। अब ध्यान दीजिएगा, क्या वाटर के अनुसार नाउन आएगी, वर्ब आएगी या बुक्स के अनुसार आएगी? तो यहां आपको रूल ध्यान रखना है फ्रेंड्स, मोर देन का। किसका रूल है फ्रेंड्स? मोर देन का। अब मोर देन का रूल क्या कहता है, इस चीज को समझ लीजिएगा। यदि सेंटेंस में मोर देन प्लस नाउन आ रही हो, ठीक है, ऐसी सिचुएशन, नाउन प्रोनाउन, ध्यान दीजिएगा, नाउन प्रोनाउन, अगर नाउन प्रोनाउन आ रहा है तो कंडीशन अलग होगी, ठीक है। क्या कंडीशन होगी देखिएगा, नाउन प्रोनाउन होने पर जो वर्ब हेल्पिंग वर्ब होगी फ्रेंड्स वो किसके आधार पर आएगी, इस नाउन और प्रोनाउन के आधार पर आएगी। पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन आपके पास में है more plus noun pronoun plus than plus noun pronoun. अगर ये कंडीशन दे रखी हो तो वर्ब हेल्पिंग वर्ब जो आएगी वो फर्स्ट नाउन के अकॉर्डिंग आएगी। ध्यान दीजिएगा किसके अकॉर्डिंग आएगी, फर्स्ट नाउन के। तो यहाँ फर्स्ट नाउन के आपके बुक्स है और यहाँ नाउन है वाटर। वाटर अनकाउंटेबल है, बुक्स काउंटेबल है। तो फ्रेंड्स यदि हम बुक्स की बात करें तो यहाँ पर प्लूरल नाउन आती है, प्लूरल वर्ब आती है, और वाटर की बात करें तो अनकाउंटेबल में सिंगुलर नाउन प्रोनाउन आता है, सिंगुलर वर्ब आती है। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा बुक्स के लिए क्या होगा, बुक्स की बात करें तो इज सिंगुलर है, आर प्लूरल है, एम आई के साथ आता है। तो फ्रेंड्स आपका आंसर क्या हुआ, बी ऑप्शन आपका आंसर हो गया। ध्यान दीजिएगा मोर देन से बनने वाले वाक्य में देन से पहले यदि कोई नाउन प्रोनाउन हो तो उसके अनुसार वर्ब आ जाती है। यदि देन के पहले कोई नाउन प्रोनाउन नहीं है तो देन के जस्ट बाद जो भी नाउन प्रोनाउन आएगी उसके अनुसार वर्ब आ जाती है। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, blanks rose in your garden are beautiful. यहां ध्यान दीजिएगा आपसे आर्टिकल पूछा जा रहा है फ्रेंड्स, और किसके पहले, रोज के पहले आर्टिकल क्या होगा।
सबसे पहले बात करते हैं क्या ए आंसर हो सकता है, एन हो सकता है, द और नन। बताइएगा यहां पर क्या होगा। सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल ए की। अगर फ्रेंड्स आप यहां ये कहते हैं ए रोज, ध्यान दीजिएगा ए रोज, और यदि आप कहते हैं एन रोज, क्लियर, और यदि आप कहते हैं द रोज, और यदि आप यहां कहें क्रॉस रोज, इट मीन्स जहां आर्टिकल नहीं हो। तो फ्रेंड्स पहली कंडीशन क्या है, पहली शर्त आपके पास ए रोज और एन रोज। तो एन रोज तो हो ही नहीं सकता फ्रेंड्स, क्योंकि एन का प्रयोग रोज के पहले नहीं होगा, क्योंकि इसका उच्चारण जो हो रहा है, इसका प्रोनाउंसिएशन जो हो रहा है वो किससे हो रहा है, रोज, रे से हो रहा है, और रे क्या है, कंसोनेंट है। बात करते हैं द रोज हो सकता है और क्रॉस रोज, ध्यान दीजिएगा रोज के पहले आर्टिकल होना अनिवार्य है, इसलिए ये भी आपका नहीं हो सकता। अब फ्रेंड्स आपका आंसर होगा ए रोज या the rose. A rose in your garden are beautiful, आपके गार्डन में कोई गुलाब सुंदर है, आपके गार्डन में कोई गुलाब सुंदर है। ए रोज, ए रोज क्या है यहाँ पर, रोज शब्द काउंटेबल है, ए आर्टिकल लगा हुआ है, तो कोई अननोन स्थिति के अंदर ए का प्रयोग किया जाता है। नंबर दो, अगर हम काउंटेबल नाउन में सिंगुलर की बात करते हैं तो ए का प्रयोग करते हैं। जब हम उसके बारे में कुछ जानते नहीं हैं और वो एक समुदाय का, एक जाति का बोध करा रहा हो, ध्यान दीजिएगा, एक समुदाय का बोध करा रहा हो, एक जाति का बोध करवा रहा हो, ऐसी सिचुएशन में ए का प्रयोग किया जाता है। तो my dear listen carefully here, a rose, यहां बात हो रही है इन योर गार्डन की, आपके गार्डन में, rose in your garden are beautiful, आपके गार्डन में जो फूल हैं वो सुंदर हैं। तो एक फूल सुंदर है या आपके गार्डन में लगे हुए गुलाब के फूल हैं वो सुंदर हैं। तो the rose in your garden are very beautiful, तो यहां पर द का प्रयोग किया जाएगा माय डियर। तो आपका आर्टिकल क्या होगा, द आर्टिकल होगा फ्रेंड्स, ए एन और नन, ये कैंसिल हो गया। बात समझ में आ गई फ्रेंड्स, यहां द क्यों आया है। आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपके लिए, my student Mister Arun Rathod is in blanks army and his grandfather retired from air force. अब फ्रेंड्स आपको ध्यान देना है कि जो हमारी फोर्सेस हैं, जो सेनाएं हैं, क्या उनके साथ में आर्टिकल यूज होता है या नहीं होता। तो माय डियर मैं आपको यहाँ क्लियर कर देता हूं कि हमारी जो फोर्सेस हैं, जो हमारी सेनाएं हैं, जैसे आर्मी है, इंडियन एयरफोर्स है, इंडियन नेवी है, इनके साथ में आर्टिकल का प्रयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स आपका आंसर क्या होगा देखिएगा, यहां पर हम बात कर रहे हैं आर्मी की और यहां हम बात कर रहे हैं एयरफोर्स की। तो फ्रेंड्स आप बताएंगे कि यहां क्या होगा। जब हम फोर्सेस की बात करते हैं, सेना की बात करते हैं, तो आर्टिकल द का प्रयोग किया जाता है। तो ए ऑप्शन आपका कैंसिल हुआ, दोनों में द, ए, द, नन, तो आपका आंसर हो गया बी ऑप्शन। माय डियर बहुत इजी क्वेश्चन था, जो हमारी सेनाएं हैं, आर्मी हो, एयरफोर्स हो, नेवी हो, इनके पहले आर्टिकल द का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके पास में चूज द करेक्ट सिनोनिम। आपको करेक्ट सिनोनिम बताना है फ्रेंड्स कि यहां आपका करेक्ट सिनोनिम क्या होगा। First of all you have to read out here the word that is given, question number 306, choose the correct synonym. The word is conquer, the word is conquer. और कॉन्कर वर्ड का जो राइट मीनिंग होगा in Hindi meaning, what we can say here. तो फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिएगा, कॉन्कर शब्द का जो अर्थ होता है वो होता है एग्री होना। ध्यान दीजिएगा, एग्री होना, सहमत होना। कॉन्कर का अर्थ होता है सहमत होना, सहमत होना। अब फ्रेंड्स आप इस चीज को ध्यान दीजिएगा, आपसे सिनोनिम पूछा जा रहा है, समानार्थी शब्द पूछा जा रहा है। पहला शब्द आपके पास है ओपोज, और ओपोज का अर्थ क्या होता है? जनरली आपने देखा होगा अपोजिट वर्ड, किसी का ओपोज करना, किसी का विरोध करना। तो ध्यान दीजिएगा, ओपोज का अर्थ तो होता है विरोध, यानी सहमत नहीं होना। इट मीन्स मैं ये कह सकता हूं असहमत होना, असहमत। तो फ्रेंड्स ये शब्द इसका क्या हुआ? एंटोनिम हो गया ना। दूसरा है डिसएग्री। डिसएग्री, ध्यान दीजिएगा यहां पर क्या जुड़ा हुआ है? परफिक्स जुड़ा हुआ है, dis plus agree. Root word क्या है यहां पर ध्यान दीजिएगा, डिस प्लस एग्री, ध्यान दीजिएगा। तो एग्री शब्द का अर्थ होता है सहमत होना, ठीक है। लेकिन आपके पास दूसरा जो शब्द है डिस, डिस का अर्थ होता है नहीं, नेगेटिव पार्ट है। तो फ्रेंड डिसएग्री का अर्थ हो गया असहमत, ठीक है। तो यहां ये भी क्या है? असहमत होना, ये भी इसका क्या हुआ? कॉन्कर का एंटोनिम, ये भी इसका एंटोनिम है और ये भी इसका एंटोनिम है। डिसेंट, ध्यान दीजिएगा, डिसेंट का अर्थ डिस नहीं, सेंट सहमत, जो सहमत नहीं है, असेंट का मतलब होता है सहमत, डिसेंट का मतलब असहमत। तो डिसेंट ये भी क्या होता है? असहमत होना, विरोध करना, असहमत या विरोध। तो ध्यान दीजिएगा अकॉर्ड, अकॉर्ड का अर्थ होता है सहमत होना, राजी हो जाना। अकॉर्ड मीन्स होता है सहमत होना या राजी होना। अब फ्रेंड्स आप बताइए यहां पर आपका सिनोनिम क्या हुआ? तो इसका सिनोनिम हुआ आपका डी ऑप्शन। क्लियर? यहां मैंने आपको इसके एंटोनिम भी बता दिए और इसके सिनोनिम भी बताए हैं कि कॉन्कर का सिनोनिम हुआ अकॉर्ड। क्लियर? और इसका अपोजिट अगर बात करें तो ओपोज, डिसएग्री, डिसेंट। असेंट इसका क्या हो जाएगा? एंटोनिम हो जाएगा। डिसएग्री से एग्री बन जाएगा। तो एग्री, अकॉर्ड, ये शब्द इसके क्या हो गए फ्रेंड्स? असेंट, ये इसके सिनोनिम बनेंगे। क्लियर? तो यहां अगर एकॉर्ड बोला जाए, यहां अगर एग्री बोला जाए या असेंट बोला जाए तो इसका मतलब हो गया ये इसका सिनोनिम हो गया। क्लियर? और ये शेष ए बी सी जो तीन ऑप्शन है ये आपके क्या हो गए, कॉन्कर के एंटोनिम हो गए। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या देखिएगा, चूज द करेक्ट एंटोनिम। तो friends tell me what will be your answer here, comment me, hurry up. The word is given here gorgeous, the word is gorgeous. ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, इसको अधिकांश स्टूडेंट बोलते हैं जॉर्जियस। ये जॉर्जियस नहीं है, ये गॉर्जियस है। क्या है? गॉर्जियस। तो देखिएगा गॉर्जियस का अर्थ क्या हुआ? सुंदर होना। क्या होता है? सुंदर होना, आकर्षक होना। It means अब आप क्या कहेंगे यहां पर, जो एंटोनिम आपसे पूछा गया, विपरीत अर्थ वाला शब्द पूछा जा रहा है, तो देखिएगा फर्स्ट ऑप्शन है एलिजेंट। ध्यान देखिए क्या शब्द है, एलिजेंट। और एलिजेंट का अर्थ क्या होता है, ध्यान दीजिए, एलिजेंट का जो अर्थ होता है, जो होता है कि जो, अ, सुंदर हो, जो मनोहक हो, जो अ-, दिखने में अच्छा हो, एलिजेंट। तो ये तो किसके लिए आया फ्रेंड्स, सुंदर। ठीक है। अब दूसरा वर्ड क्या हुआ आपके पास में, ब्रिलियंट। ब्रिलियंट शब्द का अर्थ भी क्या होता है, आकर्षक या होशियार, सुंदरता के अर्थ में भी होता है। चार्मिंग का अर्थ भी खुशी के अर्थ में, आकर्षक के अर्थ में, सुंदरता के अर्थ में होता है। और डल का अर्थ होता है कमजोर, नीरस, जो नीरस है, जो भद्दा है, जो सुंदर नहीं है, डल है, जो अगली है, ठीक है, जो दिखने में अच्छा नहीं है, इनअट्रैक्टिव है, उसे हम क्या कहते हैं, जो अट्रैक्टिव नहीं है उसे हम कह रहे हैं जॉर्जियस का एंटोनिम डल। और डल शब्द का प्रयोग जो किया जाता है फ्रेंड्स, जैसे कोई स्टडी में क्या होता है, वीक होता है, कोई इंटेलिजेंट होता है, ध्यान दीजिएगा। तो फिजिकल वीकनेस, वीक शब्द जो है फिजिकल के लिए काम में आया। दूसरा जो डल शब्द है वो एजुकेशन के संदर्भ में भी आता है कि वो क्या है, पढ़ाई में कमजोर है, ठीक है, डल है, वीक नहीं है, स्टडी में वो क्या है, डल है। फिजिकली वो क्या है, डल नहीं है, फिजिकली वीक है। तो पर्टिकुलर वर्ड का सेंस जो लिया जा रहा है वो आपके लेवल पे नहीं है फ्रेंड्स। यहाँ आपसे Indian air force XY group में जो आपसे पूछा जाता है, वहां आपसे एक वर्ड दिया गया कि गॉर्जियस और इसका एंटोनिम बताइए। तो थ्री वर्ड्स आपके पास जो मैंने दिए हैं, एलिजेंट, ब्रिलियंट, चार्मिंग, ये सभी तो इसके क्या है फ्रेंड्स, सिनोनिम है। क्या है, सिनोनिम। और आपसे पूछा गया एंटोनिम, तो डल इसका क्या हुआ, एंटोनिम हुआ। अब मैं कहूं डल के सिनोनिम क्या है, तो अगली इसका सिनोनिम हो गया। बात समझ में आ गई दोस्तों, यहां डल का सिनोनिम हुआ अगली। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन है, you are unable to the meaning of this passage. You are unable, आप अनेबल हैं, असक्षम हैं, to the meaning of this passage, इस पैसेज का मीनिंग पता करने में, मीनिंग ढूँढने में, मीनिंग के बारे में जानने में। तो सबसे पहले ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर आपको मेक वर्ड दिया हुआ है और मेक के साथ में आने वाली जो प्रेपोजिशन है, जो फ्रेजल वर्ब का कार्य करेंगी, वो क्या होंगी। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास वर्ड है मेक ऑफ, और मेक ऑफ का अर्थ होता है हरी अप, अर्थात जल्दी करना। क्या करना? जल्दी करना, भाग जाना, ठीक है। तो मेक ऑफ, तो ये तो इसके सेंस में नहीं है। अगला वर्ड आपके पास में है मेक आउट। मेक आउट का अर्थ होता है पता लगाना। क्या होता है दोस्तों? पता लगाना, जानकारी जुटाना, ठीक है। तो आप क्या करेंगे? मेक आउट करेंगे। इसके बाद आपके पास वर्ड है मेक ओवर। मेक ओवर का अर्थ होता है बदलना, ठीक है, मेक ओवर मीन्स बदलना। अगला वर्ड है मेकअप, और आप जानते ही हैं फ्रेंड्स, मेकअप तो आप जनरली कॉमन वर्ड है, लेकिन ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मेकअप का जो अर्थ है, इसका अर्थ है पूरा करना, तैयार करना, सुधार करना किसी चीज में। तो मेकअप का अर्थ होता है पूरा करना, तैयार होना, ठीक है, पूरा करना, तैयार करना, सुंदर बनाना, जो भी सेंस अपन लेते हैं मेकअप का उस सेंस में, ठीक है। अब यहाँ क्वेश्चन के अनुसार क्या, you are unable to the meaning of this passage, आप अनेबल हैं इस पैसेज का मीनिंग निकालने में, पता करने में, तो बी ऑप्शन आपका एग्जैक्ट राइट आंसर हो गया। क्लियर फ्रेंड्स? ध्यान दीजिएगा यहाँ पर मेक की सेकंड फॉर्म जो होती है वो क्या होती है? मैड। ध्यान दीजिएगा मैड, और मैड के साथ प्रेपोजिशन का जो रूप आता है दोस्तों वो आता है मैड ऑफ। क्या होता है? मैड ऑफ, और एक होता है मैड फ्रॉम। ध्यान दीजिए, मैड ऑफ और मैड फ्रॉम और मैड इन, तो इनका प्रयोग तो प्लेस के लिए हो जाता है दोस्तों, ठीक है। और मैड बाई के द्वारा, किसी व्यक्ति के द्वारा कोई चीज बनाई गई है, वहां मैड बाई हो जाता है। लेकिन ध्यान दीजिएगा मैड ऑफ और मैड फ्रॉम एक छोटा सा डिफरेंस है। मैड फ्रॉम और मैड ऑफ, मैड ऑफ का मतलब होता है किसी वस्तु का निर्माण होना। जैसे मैंने कहा किसी भी नई वस्तु का जब निर्माण करते हैं, this chair, this chair is made of wood, made of wood. लेकिन यहां एक क्वेश्चन आपके पास आया, curd is made from milk, curd is made from milk, it means ये हुआ दूध से दही बनता है, ठीक है। तो यहां फ्रॉम काम में लिया है, जबकि दिस चेयर इज मेड के साथ में ऑफ काम में लिया है दोस्तों। तो आप यह समझेंगे कि मेड के साथ में ऑफ क्यों आया। जब किसी वस्तु का निर्माण होने पर, समझना फ्रेंड्स यहां पर, अगर किसी वस्तु का निर्माण किया जाता है तो जिस वस्तु से निर्माण किया गया है नवीन वस्तु बनेगी, जो वस्तु बनेगी उस वस्तु में जो पुरानी वस्तु थी जिसे हमने बनाया है, कच्चा मटेरियल, उसका अस्तित्व विद्यमान हो, वह ऑफ है। हमने चेयर बनाई, लकड़ी से बनाई तो लकड़ी हमें दिख रही है, लेकिन दूध से दही का बनना ये कौन सा परिवर्तन है, यहां पर ध्यान दीजिएगा, फ्रॉम का यूज किया जाएगा, क्योंकि दूध से जब दही बनेगा तो दूध हमें दिखाई नहीं देगा। इसलिए जहां पर पहले वाली अस्तित्व अप, वस्तु अपना अस्तित्व खो देती है, अपना एग्जिस्टेंस खो देती है, वहां पर हम फ्रॉम करते हैं। और यदि उसका एग्जिस्टेंस विद्यमान हो, उसका अस्तित्व विद्यमान हो, जिससे वो निर्मित हो रही है, वो वस्तु हमें दिखाई दे रही हो, वहां पर हम ऑफ का प्रयोग करते हैं। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या देखिएगा, my friend who lived in Mumbai yesterday he died blanks corona. मेरा मित्र जो मुंबई में रह रहा था कल वो कोरोना से डाइड हो गया। अब आप ध्यान दीजिएगा, died from, died for, died in, died of. सबसे पहले हम बात करते हैं कि डाइड के साथ फ्रॉम का प्रयोग कब करते हैं। देखिएगा, डाइड फ्रॉम वुंड, घाव से किसी व्यक्ति की डेथ हो गई तो डाइड फ्रॉम वुंड हो गया। मैंने कहा डाइड फॉर के लिए, डाइड फॉर कंट्री, किसके लिए वो खत्म हो गया, देश के लिए। मैंने कहा डाइड इन बैटल, कहां खत्म हो गया, युद्ध में खत्म हो गया, किसी क्षेत्र में। डाइड ऑफ कोरोना, किससे, कोरोना से खत्म हो गया, किसी इलनेस से खत्म हो गया, बीमारी से कोई खत्म हो गया वो, किससे खत्म हो गया, ग्रीफ के कारण खत्म हो गया, दुख के कारण से मान लीजिए वो खत्म हो गया है, हंगर के कारण से हो गया हो, हंगर के कारण हो गया हो, स्टारवेशन के कारण हो गया हो, ठीक है, हंगर के कारण हो गया, स्टारवेशन के कारण हो गया, या थर्स्ट के कारण हो गया, प्यास की वजह से, ठीक है, या शैम, शर्म के कारण। तो ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, इलनेस किसी बीमारी के कारण, ग्रीफ दुख के कारण, हंगर भूख के कारण, स्टार्वेशन भूखमरी के कारण, थर्स्ट प्यास के कारण, शेम शर्मिंदा होने के कारण। अगर किसी व्यक्ति की डेथ हो रही है तो वहां ऑफ प्रेपोजिशन का प्रयोग किया जा रहा है। क्लियर? और नेग्लिजेंसी के लिए ध्यान दीजिएगा, अगर नेग्लिजेंसी की बात करें तो through negligence, through negligence, through negligence नजरअंदाज करने के कारण से क्या हो गया, उसकी डेथ हुई। तो डेथ के साथ में अगर नेग्लिजेंसी वर्ड की बात की जाए तो वहां थ्रू लगता है। Thirst, shame, illness, grief, hunger, starvation की बात करें तो ऑफ लगता है। और बैटल, बैटल में क्या है फ्रेंड्स, हमने यहां पर आपको बताया बैटल का मतलब इन बैटल, लड़ाई में, क्षेत्र में, किसी क्षेत्र की बात हो रही हो, और के लिए के अर्थ में देश के लिए शहीद हो गया। फ्रॉम से, घाव से, वुंड से, जो लंबी प्रक्रिया चल रही है, ठीक है ना। इसके अलावा ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, विद का प्रयोग, किसका प्रयोग? डाइड विद। विद कब होता है? डाई के साथ में। डाई विद अर्थात के साथ, के साथ, तो व्यक्ति के साथ में। डाई विद इज गर्लफ्रेंड, वो अपनी गर्लफ्रेंड के साथ में क्या हो गया? खत्म हो गया। तो डाइड के साथ में from, for, in, of, through, with, इन सभी का प्रयोग किया जाता है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स आपको पता लग गया कि यहां आपका आंसर ये तो नहीं होगा, डी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है wise, choose the correct abstract noun. आपको एब्स्ट्रैक्ट नाउन बतानी है फ्रेंड्स कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होगी वाइज की। तो देखिएगा वाइज से बनता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन के रूप में वाइजर, ये तो कंपैरेटिव फॉर्म है। क्या है फ्रेंड्स? कंपैरेटिव फॉर्म है, तो ये तो आपका आंसर नहीं हुआ। मोर वाइज, वाइज में मोर लग गए, ये भी कंपैरेटिव फॉर्म है। इंटेलिजेंट, ये तो इसका क्या है फ्रेंड्स? सिनोनिम के रूप में है। विजडम, ये आपका करेक्ट राइट आंसर हो गया। वाइज का मतलब बुद्धिमान, बुद्धिमान से बुद्धिमत्ता। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, जैसे शब्द आ जाता है ह्यूमन, शब्द क्या है? ह्यूमन, और ह्यूमन से बनता है ह्यूमैनिटी। क्या बनेगा? ह्यूमन से ह्यूमैनिटी बनेगा। हम्बल से ह्यूमिलिटी बनेगा, हम्बल से ह्यूमिलिटी बनता है फ्रेंड्स। और ध्यान दीजिएगा, पुअर जो शब्द होता है, पुअर से पुअर्टी बनता है, पुअर से पुअर्टी शब्द बनता है। प्रूडेंट से प्रूडेंस बनता है, प्रूडेंट से प्रूडेंस बनता है। आपको ध्यान रखना होगा फ्रेंड्स, जैसे ब्रेव्स जो शब्द होता है, ब्रेव से ब्रेवरी बनता है, कोवर्ड से कोवर्डाइस बनता है। क्लियर? इसी प्रकार शब्द हमारे पास में आता है कि हेल्थ, हेल्थ जो शब्द है और एक शब्द है ऑनेस्टी, ठीक है, ऑनेस्टी, हेल्थ इज वेल्थ। तो हेल्थ जो शब्द है ये अपने आप में एब्स्ट्रैक्ट नाउन है और इसका एडजेक्टिव जो बनता है वो हेल्दी बनता है। क्या बनता है? हेल्दी। हेल्दी शब्द जो है ये एडजेक्टिव है, जबकि हेल्थ शब्द नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है माय डियर, ध्यान दीजिएगा। और ऑनेस्टी ये आपका क्या है? एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, जबकि ऑनेस्ट शब्द आपका एडजेक्टिव है।
ऑनेस्ट जो है ये आपका एडजेक्टिव है। बात समझ दोस्तों, ऑनेस्टी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, ऑनेस्ट शब्द एडजेक्टिव है, हेल्थ शब्द नाउन है, हेल्दी शब्द आपका एडजेक्टिव है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, choose the correct plural word. Coat of mail, coat of mail में क्या है फ्रेंड्स, ध्यान दीजिएगा, coats of mails, no friends दोनों प्लूरल नहीं बनेंगे। कोट ऑफ मेल्स आगे वाला प्लूरल नहीं बनेगा, नाउन और एडजेक्टिव की बात चल रही है, कंपाउंड नाउन प्रेपोजिशन से जुड़ी हुई है। Coats of mail, none of these. तो फ्रेंड्स यहां आपका आंसर होगा कोट्स ऑफ मेल। ध्यान दीजिएगा, मैंने यहां लिखा father in law, father in law में प्रेपोजिशन क्या है? इन। प्रेपोजिशन के पहले वाले नाउन को प्लूरल बना दिया जाएगा, इसलिए यहां पर लिखा जाएगा फादर्स इन लॉ। पहले वाली नाउन प्लूरल बनती है, बाद वाली नहीं बनेगी। स्टेप डॉटर शब्द क्या है? स्टेप डॉटर। स्टेप डॉटर में देखो प्रेपोजिशन नहीं है फ्रेंड्स, इसलिए स्टेप डॉटर का प्लूरल बनाएंगे तो स्टेप डॉटर्स बनेगा, स्टेप डॉटर्स बनेगा माय डियर। क्लियर? इसलिए आप ध्यान दीजिएगा, अगर बात करते हैं हम यहां पर मैन सर्वेंट, मैन सर्वेंट, तो मैन सर्वेंट का क्या बनेगा? मैन सर्वेंट, मैन सर्वेंट्स दोनों प्लूरल बन जाएंगे। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चूज द करेक्ट प्रोनाउन। आपको प्रोनाउन बताना है माय डियर कि यहाँ प्रोनाउन क्या होगा। तो देखिएगा, your problem is different from, from क्या है? प्रेपोजिशन है दोस्तों, और प्रेपोजिशन के बाद में ऑब्जेक्टिव केस आता है। कौन सा केस? Objective case. अब ध्यान दीजिएगा, आई क्या है? सब्जेक्ट, माई क्या है? पॉजिटिव एडजेक्टिव, पॉजिटिव एडजेक्टिव, जबकि आना क्या चाहिए? ऑब्जेक्टिव। माई कभी अकेला नहीं आता, इसके साथ नाउन आती है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। माइन जो है ये है आपका प्रोनाउन। क्लियर? कौन सा? पॉजिटिव। यूअर शब्द क्या है? एडजेक्टिव, इसलिए आपका राइट आंसर हो गया माइन। बात समझ आ गई दोस्तों? देखिएगा, दिस बुक इज माइन, ये पुस्तक मेरी है, और यहां मैंने कहा this is my book, this is my book. तो यहां पर माई शब्द जो है वो एडजेक्टिव है, जबकि यहां माइन जो शब्द है ये आपका प्रोनाउन है। ठीक है, पॉजेसिव प्रोनाउन। कौन सा प्रोनाउन होगा माय डियर? Possessive pronoun.
पजेसिव प्रोनाउन है, इसलिए यहां आपका राइट आंसर क्या हो गया, ये भी सेंटेंस राइट है, ये भी राइट है। तो प्रेपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस के रूप में या माइन का प्रयोग किया जाएगा, तो राइट आंसर हो गया आपका माइन। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या है, Sumit is more intelligent than. ध्यान दीजिएगा, देन जो शब्द है कौन सी डिग्री फॉर्म का है, कंपेरेटिव। किसका है फ्रेंड्स, कंपेरेटिव डिग्री का है। और कंपेरेटिव डिग्री में एडजेक्टिव के साथ में ईआर या फिर मोर प्लस एडजेक्टिव का प्रयोग करते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? लेकिन ध्यान दीजिएगा, अगर एक ही नाउन के बारे में, एक ही नाउन की दो विशेषताएं बताई जा रही हो तो मोर के साथ मोर प्लस पॉजिटिव डिग्री हो तो देन के बाद भी पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव आएगा। ध्यान दीजिएगा, more plus positive degree adjective हो तो देन के बाद भी क्या होगा, पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव आएगा। मोर इंटेलिजेंट देन, पहले क्या है, डिग्री एडजेक्टिव में more intelligent positive degree adjective है, इसलिए यहां भी क्या होगा, पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव आएगा। तो देखिएगा ब्रेव, ब्रेवर, मोर ब्रेव और ब्रेवरी। ब्रेवरी क्या है, ब्रेव से ब्रेवरी एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है, भाववाचक संज्ञा है। मोर ब्रेव कंपेरेटिव फॉर्म में होती है, तो ब्रेव से ब्रेवर ये कंपेरेटिव है। तो फ्रेंड ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव का प्रयोग किया जाता है, तो यह आंसर हो गया ब्रेव। एक ही व्यक्ति के बारे में जब उसकी दो विशेषताओं में तुलना की जा रही हो, ऐसी सिचुएशन में मोर इंटेलिजेंट देन, देन के बाद सिर्फ एडजेक्टिव आ रहा है, तो वहां पॉजिटिव डिग्री एडजेक्टिव आएगा, उसमें कंपेरेटिव नहीं बनेगा। क्लियर? आगे बढ़े next question. Friends next question क्या देखिएगा, one of the passengers was being thoroughly checked by the custom officers. Choose the change passive voice into active voice. Passive से एक्टिव बनाना है। ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, एग्जाम में आपको एक्टिव से पैसिव या पैसिव से एक्टिव बनवा सकता है। तो यहां पर क्या हुआ देखिएगा, क्या दिया हुआ है, वॉज बीइंग थॉरोली चेक्ड, ये आपकी वर्ब है। अब फ्रेंड्स हमने आपको एक्टिव पैसिव के टॉपिक में बताया था कि जब भी हमारे पास में बीइंग लगा हुआ आ जाए, बीइंग प्लस थर्ड फॉर्म, तो सेंटेंस पैसिव वॉइस का होता है। उसको एक्टिव बनाने के लिए बीइंग हटाइए और मेन वर्ब में आईएनजी जोड़ दीजिएगा। मेन वर्ब में आईएनजी जोड़ेंगे तो क्या होगा देखिएगा, वॉज, तो वॉज दिया इसका सहायक क्रिया का रूप तो क्या होगा, वॉज वर होगा। क्या होगा माय डियर, वॉज होगा। इसके बाद वॉज वर के साथ फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी आना चाहिए। जहां पर वॉज वर में आईएनजी नहीं है उसको आप कैंसिल कर देंगे, ठीक है ना।
वॉज वर में आईएनजी नहीं है, उसको आप कैंसिल कर दें। तो देखिएगा वॉज वर और फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, क्लियर। अब देखिएगा ये कहाँ नहीं है, उसको कैंसिल करिएगा। The custom officers have been thoroughly, ये तो आंसर नहीं हो सकता। The custom officers thoroughly checked, ये भी नहीं हो सकता। One of the passengers was thoroughly checking the custom officers, the custom से वर थॉरोली चेकिंग। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर वॉज बीइंग के बाद में जो भी सब्जेक्ट है इस वाक्य का ऑब्जेक्ट, वो एक्टिव वॉइस का सब्जेक्ट बन जाता है। यहाँ दिया हुआ है बाय द कस्टम ऑफिसर्स, तो सेंटेंस शुरू होगा बाय द कस्टम ऑफिसर्स। तो देखिएगा यहाँ वन ऑफ द पैसेंजर्स, तो ये तो कैंसिल हुआ। The custom officers were thoroughly checking one of the passengers, ये डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The enemy will have seize the fort before nightfall, ठीक है। The enemy will have seized, enemy ने क्या कर दिया, शत्रु सेना ने सीज कर दिया किले को बिफोर नाइटफॉल, नाइटफॉल से पहले। तो देखिए क्या दिया हुआ है, विल हैव सीज्ड। ध्यान दीजिएगा जब भी सेंटेंस में हैज, हैव और हैड दिया हो तो सेंटेंस में क्या होता है, पैसिव बनाने पर बीन प्लस थर्ड फॉर्म। तो ऑप्शन की ओर बढ़िएगा। फर्स्ट में क्या है, हैव बीन सीज्ड। सेकंड में क्या देखिएगा, द एनिमी विल बी, ये तो आंसर नहीं होगा। The fort will have been, the enemy will seize, ये भी नहीं होगा। अब देखिए friends, the enemy will have seize the fort before nightfall, object कौन है, द फोर्ट, तो द फोर्ट से आपका आंसर पुटअप होगा। तो देखिएगा द फोर्ट वुड, वुड नहीं होगा फ्रेंड्स, विल का विल ही रहता है, इसलिए सी ऑप्शन आपका एग्जैक्ट राइट आंसर हो गया। The fort will have been seized by the enemy before nightfall. Clear. Next question की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, choose the correct one word. आपको करेक्ट वन वर्ड बताना है फ्रेंड्स। फर्स्ट वर्ड क्या है, क्वेश्चन है the a large group of girls ladies, ladies का गर्ल्स का जो ग्रुप होता है उसको क्या कहते हैं माय डियर। देखिएगा सबसे पहले गर्ल्स और लेडीज असेंबल भी हो सकती हैं, गैदर भी हो सकती हैं, लेकिन ध्यान दीजिएगा वर्ड क्या है, क्राउड, और क्राउड का अर्थ होता है भीड़, जहां पर लेडीज जेंट्स चिल्ड्रेन सभी होते हैं, तो ये तो आपका आंसर नहीं हुआ। ठीक है, नेक्स्ट है क्रू। क्रू किसको कहते हैं, जो सेलर्स का ग्रुप है, ग्रुप ऑफ सेलर्स, जो सेलर्स का ग्रुप होता है, नाविकों का दल होता है, उसे हम क्रू कहते हैं। किसको कहते हैं, सेलर्स का जो ग्रुप होता है उसे हम क्या कहते हैं, क्रू कहते हैं। तो ये भी आंसर नहीं हुआ। अगला है बेबी और फॉक। फॉक किसका होता है, एनिमल्स का होता है फ्रेंड्स। किसका होता है, एनिमल्स का झुंड होता है। तो ध्यान दीजिएगा बेबी जो वर्ड है, गर्ल्स एंड लेडीज का जो ग्रुप होता है उसको क्या कहते हैं, बेबी। क्लियर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन क्या देखिएगा, change the sentence direct speech into indirect speech. Direct से इनडायरेक्ट क्या है, can you pay him in cash, she said to me. Question पूछा है तो सेड टू आस्क्ड में बदलेगा फ्रेंड्स। यहाँ सेंटेंस कैन से शुरू हो रहा है तो इफ से कंजक्शन लगेगा और कैन का क्या बनेगा, कुड। तो फ्रेंड्स जिसमें इफ और कुड का सेंस नहीं है वो कैंसिल कर दीजिएगा। फर्स्ट में क्या देखिएगा, if he could, if I can, ये तो कैंसिल हो गया, इफ आई कुड और यहां पर आई शुड, ये भी कैंसिल हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ यू दिया है सेकंड पर्सन, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ऑब्जेक्ट है मी, तो सब्जेक्टिव केस बनेगा आई। क्लियर? तो इफ आई कुड जहां है वो आपका राइट आंसर है। इफ ही कुड ये कैंसिल हुआ और ये आपका right answer. She asked me if I could pay him in cash. Clear? बात समझ में आ गई आपको कैसे किया हमने इसको। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, I said mother please let me go out for a movie with my friends. मैंने कहा कि माँ प्लीज़ मुझे अपने दोस्तों के साथ मूवी देखने के लिए जाने दीजिए। तो मैंने माँ से क्या किया है, रिक्वेस्ट की है, बैगिंग की है, या माँ को एडवाइस किया है, या ऑर्डर दिया है, या कमांड दिया है। फ्रेंड्स हम अपने से बड़ों को, पेरेंट्स को, हम क्या करेंगे पेरेंट्स से, देखिएगा रिक्वेस्टेड हो सकता है, सेड टू मदर, ध्यान दीजिएगा सेड टू मदर नहीं होगा, बैगिंग हो सकती है, बैग्ड, तो बैगिंग आईएनजी फॉर्म नहीं आएगी, सेकंड फॉर्म दी है। तो ऑप्शन आपका ए और डी में से आंसर होगा। ए में क्या है, मदर, हिज मदर, सी में प्लीज, ध्यान दीजिएगा यहां पर है I said mother please let me go out for a movie. तो मदर सब्जेक्ट है, किससे कह रहा है, मदर से कह रहा है, तो ये ऑब्जेक्ट बनेगा ना, इसलिए क्या होगा यहां पर रिक्वेस्ट इज मदर, कंजक्शन का पार्ट क्या होगा, प्लीज शब्द हटेगा, लेट के साथ टू कंजक्शन लग जाएगा। इसलिए यहां देखिएगा सी डायरेक्टली है, कैंसिल, तो आपका डायरेक्ट आंसर क्या हो गया, डी ऑप्शन आपका राइट हो गया। I begged my mother to let me go out for a movie with my friends, ये आपका डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर हो गया फ्रेंड्स। क्लियर हो गया, बात समझ में आ रही है? I hope it is clear. Are you getting me friends? आप कमेंट करके बताइएगा मुझे कि आपको ये क्वेश्चंस कहाँ तक समझ में आ रहे हैं और आप कितनी परफॉर्मेंस कर पाएंगे। अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो वो भी आप हमें पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। आगे बढ़ते हैं next question, choose the correct meaning of the idiom phrase. Idiom phrase का करेक्ट मीनिंग देखना है, देखिएगा threw cold water on my plan by calling it unrealistic. उसने मेरे प्लान के ऊपर कोल्ड वाटर डाल दिया बाय कॉलिंग इट अनरियलिस्टिक, उसको अनरियलिस्टिक बता करके उस मेरे प्लान पे पानी डाल दिया। अब फ्रेंड ध्यान दीजिएगा, एनकरेज करना, प्रोत्साहित करना। अब यहां पर क्या देखो, थ्रू कोल्ड वाटर, ठंडा पानी डाल दिया उसके ऊपर। अब ठंडा पानी डालेंगे, आप कोई प्लान करें, नहाने का प्लान कर रहे थे और नहाने के प्लान करते समय अचानक आपके ऊपर क्या कर दिया, ठंडा पानी डाल दिया, तो आपने क्या किया, आप डिस्करेज हो गए कि मैं तो नहीं नहाऊंगा अब। क्यों? क्योंकि आपके ऊपर अचानक से ठंडा पानी डाल दिया। Through the cold water, plan को चेंज कर देना, डिस्करेज कर देना, प्लान को बदल देना। एनकरेज करना, नहीं my dear, जब ठंडा पानी डाला तो हमारा प्लान कैंसिल हो गया। मोटिवेट, ये इसके सिनोनिम चल रहे हैं फ्रेंड्स, तो ये तो नहीं होगा। डिस्करेज करना, हमारा प्लान डिस्करेज कर दिया। ही थ्रू कोल्ड वाटर, ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, इसको कीवर्ड से याद रख सकते हैं आप। कीवर्ड कौन सा बताया मैंने आपको? मैंने कहा कोल्ड वाटर, ठंडा पानी फेंकने से उसने अपने प्लान को कैंसिल कर दिया, वो डिस्करेज हो गया, अपने कार्य क्षेत्र में अपनी प्रोग्रेस नहीं दिखा पाया। कब नहीं दिखा पाया? क्योंकि उसने क्या कर दिया, उसके विचारों पर, उसके ऊपर थ्रू कोल्ड वाटर, ठंडे पानी के कारण वो डिस्करेज हो गया या वो हतोत्साहित हो गया। क्लियर? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन क्या है, 320 देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा प्रश्न है, ये भी एग्जाम में आया हुआ है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स आप हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर और हमारे Fabulous Academy के ऐप पर, ऐप के ऊपर आपको complete video, video lectures, PDF, test series, ये सभी ऐप के ऊपर अवेलेबल हैं। वहाँ आप ऐप को डाउनलोड करके टेस्ट सीरीज में ज्वाइन करके और डेली टेस्ट देकर आप अपने आप का एग्जामाइन भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बताइएगा यहाँ क्या होगा, I am working in this organisation without any break for the last 30 years, no error. Friends बहुत अच्छा प्रश्न है, यहाँ आप नोट करें फ्रेंड्स, देखिएगा I am working, मैं काम कर रहा हूं, इन दिस ऑर्गेनाइजेशन, इस संगठन में, विदाउट एनी ब्रेक, बिना किसी ब्रेक लिए हुए, फॉर द लास्ट 30 इयर्स, पिछले 30 सालों से, मैं पिछले 30 सालों से इस ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा हूं। तो फ्रेंड्स आपने ध्यान दिया होगा, फोर सिंस प्लस टाइम होने पर कौन से टेंस की बात की जाती है, परफेक्ट कंटिन्यूअस की। कौन से टेंस की बात होती है दोस्तों? परफेक्ट कंटिन्यूअस की बात होती है। और परफेक्ट कंटिन्यूअस अगर प्रेजेंट की बात करें तो has, have plus been plus verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी होता है। अगर हम पास्ट की बात करें तो पास्ट में had been plus first form में आईएनजी होता है। और अगर हम फ्यूचर की बात करें तो will have been, will shall plus have been plus first form में आईएनजी की बात होती है। अब फ्रेंड्स आपको देखना है सेंटेंस कौन से टेंस का है। देखिएगा I am working in this present की बात कर रहा है, देखिएगा दिस ऑर्गेनाइजेशन, इस संगठन में without any break for the last, पिछले तीस सालों से काम कर रहा हूं, प्रेजेंट। और प्रेजेंट में क्या हुआ माय डियर, यहाँ आपका राइट आंसर की अगर अपन बात करें तो आपका राइट आंसर होता है ए ऑप्शन कि हैज और हैव में से। तो देखिएगा आई के साथ क्या लगेगा my dear, I have been, I have been working, क्या होगा, आई हैव बीन वर्किंग आपका आंसर होगा। तो एरर कहाँ हुआ फ्रेंड्स, ए ऑप्शन में आपका क्या है, एरर है। क्लियर, यहाँ आपका एरर हुआ, आई एम वर्किंग को रिमूव करना है और आई हैव बीन वर्किंग का प्रयोग किया जाएगा। क्लियर फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स आज के सेशन में आपने 20 क्वेश्चन का ये सेशन देखा और फ्रेंड्स आप वीडियो को शुरू से लेकर एंडिंग तक देखेंगे तो आपको सभी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे और आपको पता लग जाएगा कि एग्जाम में कौन से क्वेश्चन और किस पैटर्न से पूछे जाने वाले हैं और उनको किस कॉन्सेप्ट से हम सॉल्व करते हैं। फ्रेंड्स सभी सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज हमारे यूट्यूब चैनल पे चल रही है, मैथ्स, फिजिक्स एंड इंग्लिश की। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे प्रेस करके करें, जिससे आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन लेकर के हम आपके साथ में फिर से हाजिर होंगे आपके सामने। तब तक के लिए thank you, best of luck, bye bye.